मास्कार मरतमसेंभारती आज हम बात करेंगे बिहार में बारिस और गर्मी दोनों के बारे में पिहार में सोबार को मौनसून ने दस्तक दे दी, मौसम बुभाग के तरफ से जारी अपडेट के अमसार, उत्तर बिहार के चार जीलों में मौनसून सक्री हो गया है, लेकिन मौनसून इन चार जीलों से आगे बढ़ नहीं रहा है, ऐसे में आप कहा जा रहा है कि क्या मौनसून कमजोर पड़ गया है हलाकि अगर मौसम विभाग की तरफ से जारी नए आखनों को देखेंगे तो उसमें यह बताया गया है कि 16 जुन के बाद से पूरे बिहार में मौनसून का असर देखने को मिलने वाला है यानि की पूरे बिहार में बारिस होगी विभाग ने यह भी बताया है कि परदेश में इन दिनों मौनसून के सक्रिय होने के अनुकूल परिस्थिती बनी हुई है साथ साथ विवाग की तरफ से यह भी बताया गया है कि अगले तीन दीन में पूरे बिहार में मौनसूनी हवाएं का परवाह जो है वो देखने को मिलेगा पिछले दिनों कि संगंज अररिया में जम कर बारिस हुई है ऐसे में आप कहा जा रहा है कि उत्तर पूरी बिहार में जम कर बारिस होने से मौनसून कूई शक्रिता और बढ़ने वाली है और मौन फूरी बिहार में मौनसून के आग्वार की खवरे तो बनी रही है इसके साथ साथ पर देश में हीट वेब की के खवरे भी खूर सुर्खियां बटो रही है एक तरफ जहां कहा जा रहा है कि मौनसूल एक्टिव हो गया है यानि कि बारिस हो रही है तो बहीं दुसरी दिरफ गर्मी से लोगों को घर से बाहर निकलने में परिसानी का सामना करना पड़ रहा है बिहार का दक्षनी हिस्सा इन दिनों है यहारिस साथ दीगरी से दीगरी अधीक है और यहीं अगर हम और अंगा बात करने ंगा तो यहां 1408 Rickyq तालेज़ साथ डिग्री दफ्मान दर्ज किया गया है हीट विएप को देखते हुए लोगों को घर से बाहर निकलने से साफ तर पर मन किया गया है साथ यह भी कहा गया है कि जरूद होने पर ही घर से बाहर निकले बिहार में इंद्रों मॉसमिन सिस्टम पूरी तरह से बदल बताया जा रहा है कि प्रदेश में एक नया हीट अस्पार्ट बखसर में बन गया है बतादें कि इस से पहले सबसे गर्म अस्थलों का अगर जिक्र होता था बिहार में तो वह था गया और उसके बाद अरंगाबाद का नाम आता था लेकिन अब यह बक्सर में पहुच गया है इस वार गर्मी में बक्सर सबसे गर्म अस्थलों में से एक रहा बिवाग की तरफ से मेरी जानकारी के अन्सार यह बताया जा रहा है कि प्रस्थिती में हो रही बदलाब को देखते हुए इस तरह की सितियां उत्पन हुई है अगर हम आकणों को देखे तो एक मार्ज से 15 जून के बीच में बक्सर में करीब 18 वार ऐसे सिती रही जिसमें की पूरे प्रदेश में लू जैसे हाराद रहे इसके बाद दूसरे नंबर पर रोहतास रहा जहां सबसे अथिक गर्मी पड़ी है इन जिलों में पच्छुआ हवा का प्रभा सबसे जादा देखने को मिला इस साल की गर्मी को लेकर यह भी कहा जा रहा है कि सबसे ज़्यादा यहां गर्मी पड़ी है वहां के लोगों को इस बार रहत की मिली है क्योंकि हीटवेब के मामले गया इस बार तिसरे अस्तान पर रहा है और अंगावाद चांवत्य ये हो ङए हो लेकिं अभी भी पर्देश के ज्यादा तर हिस्सें जुह है वो गर्मी की मार जेल रहे खास का रकिरा दानी पटना और इसके आस पास की इलाके और जक्षिन का जो इलाका है और पूरी तरिक्षे से गर्मी की मार जेल रहा है बिहार और बिहार से जुड़ी और बेसे खबरों के लिए बने रहे हैं बिहारी ने उचके साथ मुझे देज़े जाज़ धन्यवाद